हेलो बच्चों, आज हम करते हैं Transformer. Transformer क्या होता है? जो लो वोल्टेज को हाई करे या हाई वोल्टेज को लो करे। एसी को, एसी लो वोल्टेज को हाई करे या एसी की लो हाई वोल्टेज को लो करे, उसे हम Transformer कहते हैं। There are two types of transformer, step up transformer and step down transformer. Step up transformer क्या करता है? वोल्टेज को इंक्रीज करता है, और स्टेप डाउन Transformer क्या करता है? वोल्टेज को डिक्रीज करता है। हमने यहाँ पर लेमिनेटेड कोर लिया है, मतलब हमने पतली पतली पत्तियाँ काटी हैं लोहे की, सॉफ्ट आयरन की, और एक के ऊपर एक को उसको चिपका लिया। फिर हमने एक कॉइल यहाँ बांधी है जिसको हमने प्राइमरी कॉइल कहा, और प्राइमरी से हम इनपुट देंगे। एक कॉइल यहाँ बांधी जिसको हमने सेकेंडरी कॉइल कहा, और सेकेंडरी से हम आउटपुट लेंगे। आउटपुट लेने के लिए हमने यहाँ पर लोड रेजिस्टेंस लगा दिया। यहाँ से हम क्या लेते हैं? आउटपुट। हाई रेजिस्टेंस होता है ये लोड रेजिस्टेंस। प्रिंसिपल क्या है? म्यूचुअल इंडक्शन है, ये आप पढ़ के आए हैं। यहाँ पर करंट चेंज होगा, मैग्नेटिक फ्लक्स चेंज होगी, इधर इंड्यूस होगी मैग्नेटिक फ्लक्स, किसके कारण होगी? म्यूचुअल इंडक्शन के कारण। तो इसको हम क्या बोलते हैं? The principle of transformer is mutual induction. क्योंकि जब चेंजिंग करंट जो है इसमें से पास होता है तो इंडक्टिवली इसके अंदर दूसरे के अंदर भी इंड्यूस हो जाता है ईएमएफ। कंस्ट्रक्शन देखिए आप, दो कॉइल्स हैं, एक प्राइमरी है और दूसरी क्या है, सेकेंडरी है। दोनों की नंबर ऑफ टर्न्स अलग-अलग होंगी। ठीक है, इसमें हम इनपुट देते हैं और यहाँ से हम क्या लेते हैं, आउटपुट लेते हैं। हमने ये लेमिनेटेड कोर क्यों लिया है? हमने ये लेमिनेटेड कोर इसलिए लिया है ताकि एडी करंट्स कम हो जाएं। ठीक है, एडी करंट्स ऐसे करंट होते हैं जो हमें ज़रूरत नहीं होते, तो उसको कम करने के लिए हमने क्या लिया है, लेमिनेटेड कोर लिया है। अब आयरन की परमिएबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है, ताकि सारी की सारी जो फ्लक्स है अंदर ही रहे, प्राइमरी की सारी की सारी सेकेंडरी में पास और सारी अंदर रहे, उसके लिए हम सॉफ्ट आयरन कोर का यूज़ करते हैं, क्योंकि उसकी परमिएबिलिटी बहुत क्या होती है, हाई होती है। ये है हमारा कोर टाइप ट्रांजिस्टर। ये जो हमने ड्रॉ किया, इधर प्राइमरी इधर सेकेंडरी, उसे कोर टाइप कहते हैं। और शेल है, हमने एक के ऊपर एक, प्राइमरी के ऊपर ही क्या बांध दी है, सेकेंडरी बांध दी है। तो इसके, इससे हमारे थोड़े लॉसेस कम होंगे, जो फ्लक्स लॉसेस है इधर से इधर थोड़ी लूज हो गई फ्लक्स, वो लॉसेस जो है वो कम होंगे, पूरी की पूरी फ्लक्स जो प्राइमरी थी वो सेकेंडरी में जाएगी। अब क्या होता है, वर्किंग क्या है, जब एसी फ्लो करती है प्राइमरी में तो ये मैग्नेटिक फ्लक्स बनाती है कोर में, और जो कि सेकेंडरी में दे दी जाती है, और वहाँ जाकर वो ईएमएफ इंड्यूस होता है चेंजिंग मैग्नेटिक फ्लक्स के कारण। तो ये है हमारा वर्किंग ऑफ AC generator.
अब है सॉरी Transformer थ्योरी है। अब ईएमएफ देखो, जो प्राइमरी में सेल्फ इंडक्शन के कारण ईएमएफ इंड्यूस होगा और सेकेंडरी में किसके कारण होगा, म्यूचुअल के कारण होगा। तो सेकेंड प्राइमरी का जो ईएमएफ है वो D phi by D T है, मतलब कि N D phi by D T, क्योंकि नंबर ऑफ टर्न्स जो है वो एन वन है, और सेकेंडरी के लिए E two N minus N two D phi by D T. दोनों को डिवाइड कर दिया आपने इन दोनों को, इससे ये कट, इससे E one upon E two आ गया, डी फाइव से D phi by D T cut गया, तो N two by N one आ गया। अब क्या किया हमने, ये आपके पास एक आ गया, हमने क्या किया, ई जो है आपका इम्प्लाइड ई एम एफ है, ई वन जो है प्राइमरी में है, तो आपका जो है लेंजेज लॉ के according E minus E one is equal to I R one, I one R, ठीक है। जो वोल्टेज है वो किसके इक्वल होती है, I R के इक्वल होती है, ठीक है। अगर आर बहुत स्मॉल लेते हैं तो ये आर ज़ीरो हो जाएगा और ई किसके बराबर आएगा, ई वन के बराबर आएगा, अगर आर हमने क्या ले लिया, बहुत ज़्यादा छोटा ले लिया। अब, अब देखिए जब हम स्टेप अप Transformer बनाते हैं तो हमारी जो सेकेंडरी की कॉइल्स हैं वो कम होती हैं, सॉरी प्राइमरी की कॉइल्स जो है वो कम होती हैं और सेकेंडरी की कॉइल बहुत ज़्यादा होती हैं, या कॉइल्स भी अप हुई और वोल्टेज भी क्या होगी, अप होगी। लेकिन अगर हम स्टेप डाउन Transformer लेते हैं तो इसकी प्राइमरी की वायर ज़्यादा होती हैं और सेकेंडरी की वायरिंग जो है, नंबर ऑफ़ कॉइल जो है वो कम होती हैं। तो ये, ये भी कॉइल्स भी डाउन हुई और हमारा जो है आ, क्या कहते हैं स्टेप डाउन Transformer, मतलब वोल्टेज भी क्या हुई, डाउन हुई, ठीक है। ये करने के लिए हमने क्या क्या एजम्पशंस ली हैं कि प्राइमरी रेजिस्टेंस जो हमने अभी देखा था E is equal to E one में प्राइमरी रेजिस्टेंस और करंट हमने बहुत छोटा लिया है। हमने ये माने हैं कि कोई फ्लक्स नहीं लीक हुई है, अभी हमने प्राइमरी में भी flux change D phi by D T लिया है और इसके अंदर भी D phi by D T लिया है सेकेंडरी में, तो नो फ्लक्स लीकेज मान के चले हैं। और हमने बोला कि करंट सेकेंडरी जो है वो स्मॉल है। अगर हम ये माने कि जितनी आउटपुट पावर है उतनी ही इनपुट पावर है, तो पावर का formula E S I S is equal to E P I P, I P upon I S, इसको आप अरेंज कर लें, E S upon E P is equal to N two upon N one. Efficiency किसी भी Transformer की कैसे देते हैं, output power upon input power into hundred. Output आपने सेकेंडरी से ली है तो E, E S I S secondary, input से आपने दी है E P I P secondary into में क्या हो गया, हंड्रेड हो गया। यह हमारी एफिशिएंसी आ गई। लॉसेज होते हैं कॉपर लॉसेस, कुछ some energy is loss due to heating of copper wire. अब कॉपर वायर से बनी है, जब आप इलेक्ट्रिसिटी पास करेंगे तो श्योरली कुछ ना कुछ हीटिंग होगी, उसके कारण लॉसेस होंगे। एडी करंट लॉसेस हैं, एडी करंट लॉसेस जो हैं ये ऐसी करंट्स होते हैं जो हमें नहीं चाहिए हुए थे, तो उससे भी कुछ कुछ लॉस हो जाती है। हिस्टेरेसिस लॉस क्या होता है, हम बार को बार चीज़ को इलेक्ट्रिसिटी दे रहे हैं तो वो मैग्नेटाइज हो रही है, फिर हम बंद कर रहे हैं इलेक्ट्रिसिटी, वो डीमैग्नेटाइज हो रही है। बार बार मैग्नेटाइजेशन करने से और डीमैग्नेटाइजेशन करने से जो एनर्जी लॉस होता है उसको हिस्टेरिसिस लॉस कहते हैं। अब क्या है, जब आप Transformer ऑपरेट करते हो कुछ नॉइस क्रिएट होती है, उसको हमिंग लॉस कहते हैं। और मान लो कि सारी की सारी फ्लक्स जो है प्राइमरी प्राइमरी वो सेकेंडरी में ना पहुंचे तो उसे कहते हैं फ्लक्स लीकेज लॉस। अब लार्ज डिस्टेंस ट्रांसमिशन जो है वो हम हाई वोल्टेज पे करते हैं, हाई वोल्टेज पे करते हैं, हाई करंट पे नहीं करते हैं। हाई करंट पे अगर हम करेंगे तो हीट प्रोड्यूस ज़्यादा होगी, इसीलिए ज़्यादा हीट प्रोड्यूस ना हो तो हम इसको बड़े करंट पे नहीं करते हैं। और if large current, large power dissipation, अगर करंट लार्ज होगा तो पावर डेसिपेशन भी ज़्यादा होगी, ठीक है। To keep low resistance area should be large. अभी हमें रेजिस्टेंस का एरिया क्या रखना है, लो रखना है, क्योंकि लो रेजिस्टेंस रखेंगे तो लो हीट प्रोड्यूस होगी। तो in order to keep low resistance area should be large which will increase costing. तो अब देखो पी किसके इक्वल होता है, we into आई के। अगर we large है तो आई को क्या है, स्मॉल होना पड़ेगा, ठीक है। We large है तो आई क्या होगा, स्मॉल होगा। अगर देखो हम हमने बोला कि हम हाई वोल्टेज पे क्यों लेते हैं, अगर हम हाई वोल्टेज लेते हैं तो आई क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। आई कम हो जाएगा तो यहाँ पर हीट प्रोड्यूस भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। इसीलिए हम जो ट्रांस ट्रांसमिशन करते हैं इलेक्ट्रिसिटी की वो हाई वोल्टेज पे करते हैं। अब नेक्स्ट जो है वो आपका है AC generator. Generator क्या होता है, डायनेमो क्या होता है, जो कि आपकी मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में चेंज करता है। मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में चेंज करता है और प्रिंसिपल है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। क्या होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन? जब आप इस कॉयल को रोटेट करोगे तो flux linked with the coil will change. जब फ्लक्स चेंज होती है तो ईएमएफ इंड्यूस होता है, तो इसके अंदर ईएमएफ इंड्यूस होगा, करंट इंड्यूस होगा, जो हम इस लोड रेजिस्टेंस से बाहर निकाल लेंगे। तो जो आपका मैकेनिकल वर्क है, मतलब इस आर्मेचर को आपने जब घुमाया तो आपने मैकेनिकल वर्क किया जिसके कारण फ्लक्स चेंज हुई, और फ्लक्स चेंज होने के कारण से आपको क्या मिलेगा, ईएमएफ मिलेगा या करंट मिलेगा या इलेक्ट्रिसिटी मिलेगी। तो इसको हम कहते हैं AC generator का प्रिंसिपल। कंस्ट्रक्शन क्या है, सबसे पहले ये फील्ड मैग्नेट है जो आपको मैग्नेटिक फील्ड प्रोवाइड करेंगी, हॉर्स शू शेप की होती है। ये जो स्क्वायर वाली है ये आर्मेचर होती है, इसमें बहुत सारी नंबर ऑफ टर्न्स होती हैं और ये हमने किस पे बांधी होती है, सॉफ्ट आयरन कोर पे बांधी होती है। ये है हमारी स्लिप रिंग्स, ये कॉन्टैक्ट बनाए रखने में काम करती है क्योंकि ये जब ये घूमेगा तो कॉन्टैक्ट बनाए रखना ज़रूरी है। तो स्लिप रिंग्स का काम है कॉन्टैक्ट को बनाए रखना और एक्सटर्नल, अ, जो है सर्किट से जोड़ना। ब्रशेस क्या होती हैं, ये दो रॉड्स होती हैं, brushes B one and B two, ये, ये स्लिप रिंग्स से के साथ प्रेस्ड होती हैं, ठीक है। ब्रशेस जो हैं वो क्या होते हैं, ये घूमती रहती है लेकिन ब्रशेस जो हैं वो क्या होते हैं, अपनी जगह पे फिक्स होते हैं। तो यहाँ से हम घुमाएंगे, कौन घुमाएगा, टरबाइन घुमाएगा। तो सोर्स ऑफ एनर्जी क्या हो गया, टरबाइन घूमता है तो सोर्स ऑफ एनर्जी जो है वो प्रोड्यूस होती है। तो आप ये देखो, जैसे ही हम आर्मेचर कॉइल को रोटेट करते हैं तो flux link with the coil क्या होती है, चेंज होती है, और flux link with the coil change होती है तो ईएमएफ इंड्यूस होता है, मतलब कि करंट बनता है। अब मान लो कॉइल जो है पी क्यू आर एस है, पी क्यू आर एस, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो है हम इसको रोटेट कर रहे हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर फ्लेमिंग्स का, यहाँ पर आपका बन रहा है करंट, इंड्यूस्ड करंट, और जब भी हम इंड्यूस्ड करंट की बात करते हैं तो हम क्या लगाते हैं, फ्लेमिंग्स का राइट हैंड रूल लगाते हैं। फ्लेमिंग्स का राइट हैंड रूल क्या होता है, ये फोर्स है, ठीक है, फादर मदर ये मैग्नेटिक फील्ड है और ये चाइल्ड मतलब मोशन ऑफ द कंडक्टर है। मान लो मोशन ऑफ द कंडक्टर जो है वो ऊपर हो रहा है, ये आपका जो है ये वाली जो साइड है मोशन ऑफ द कंडक्टर जो है वो ऊपर है, मैग्नेटिक फील्ड ऐसे है, तो आपका करंट जो है वो नीचे की साइड जाएगा, ठीक है। तो आप इधर भी फ्लेमिंग्स का राइट हैंड रूल लगा के देख सकते हैं और यहाँ पर भी फ्लेमिंग्स का राइट हैंड रूल लगा के देख सकते हैं कि ये जो आर्मेचर है ये किस डायरेक्शन में क्या बनाएगा, करंट बनाएगा। तो जो करंट बनेगा वो हम लोड रेजिस्टेंस से वापस बाहर निकाल लेंगे। तो ये है हमारा थ्योरी ऑफ AC generator. अब है एक्सप्रेशन निकालना है, फ्लक्स चेंज है, फ्लक्स कितनी है, फ्लक्स है बी ए कॉस थीटा होती है, नंबर ऑफ टर्न्स एन है तो N B A cos theta, theta की जगह यहाँ क्या ले रहे हैं, ओमेगा टी ले रहे हैं। ई एम एफ कितना बनेगा, minus d phi by d t. अब फाई की वैल्यू क्या पुट करेंगे, N B A cos omega T. आप इसे डिफ्रेंशिएट करो, कॉस का डिफ्रेंशिएशन होता है sine omega t into omega, और आप इसको जो पूरा जो बचा है साइन ओमेगा टी के अलावा इसको क्या मान लो, ई नॉट मान लो। तो E is equal to E naught sine omega T, A C की है तो ए सी बन रहा है तो ए सी की इक्वेशन बन रही है। करंट क्या होता है, E M F upon R, ठीक है, वोल्टेज अपॉन आर होता है, तो आर से डिवाइड कर दिया तो करंट आ गया, ई नॉट बाई आर क्या होता है, आई नॉट होता है। तो दोनों ही देख रहे हो, दोनों ही सुनिसाइडली वेरी कर रहे हैं, ई एम एफ भी हमारा साइन की तरह वेरी कर रहा है और करंट भी। और अब हम करेंगे advantages of A C over D C. A C जो है सस्ती होती है, इकोनॉमिकल पड़ती है, इसको हम इजीली स्टेप अप और स्टेप डाउन कर सकते हैं, ठीक है, इसको हम चोक कॉयल से भी रिड्यूस कर सकते हैं, ठीक है, विदाउट बहुत कम लॉस पे हम ट्रांसमिट कर सकते हैं लॉन्ग डिस्टेंसेस पे, और इसको हम डीसी में भी कन्वर्ट कर सकते हैं यूजिंग रेक्टिफायर। तो ये हमारा हो गया AC generator. और एसी और डीसी की एडवांटेजेस, सॉरी एसी की एडवांटेजेस। अब डिसएडवांटेज क्या है, पीक वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है इसकी, और इसमें स्किन इफेक्ट होता है। स्किन इफेक्ट का मतलब होता है ये सिर्फ वायर की ऊपर ऊपर चलती है, सिर्फ तह पे चलती है, अंदर नहीं चलती है एरिया पे। तो ये इसकी डिसएडवांटेज है क्योंकि इसमें वेस्टेज होती है मटेरियल की। इसीलिए हम क्या करते हैं एसी के लिए बहुत सारी आप देखेंगे जब हम जो हमारे घरों में तारें होती है उसको छील के देखेंगे तो उसके अंदर बड़ी पतली पतली सी बहुत सारी वायर्स होती हैं। उसका रीज़न यही होता है कि वो स्किन पे चलना है, तो मोटी वायर लेके कोई फ़ायदा नहीं है, तो हम पतली पतली बहुत सारी वायर्स को बाउंड करते हैं ताकि वो सबकी स्किन पे चले और हमारा जो है वो एसी ट्रांसफ़र हो जाए। सो ये चैप्टर ख़त्म हो गया यहाँ पर AC generator से। Thank you.